हेलो एवरीवन मैं हूँ Bhavna. Welcome to Little Rose and Mom World. तो आज हम बच्चों की विंटर केयर के बारे में बात करेंगे कि सर्दियों में हम बच्चों का कैसे ध्यान रख सकते हैं, कि कैसे उन्हें सर्दी, खांसी, जुकाम से हम बचा सकते हैं। अगर आपका बच्चा न्यू बॉर्न है या उसकी पहली ठंड है तो हम उसे कैसे बचाएँ इस ठंड में, क्योंकि जब हमारे बच्चे पैदा होते हैं और उनकी पहली ठंड होती है ना, तो उनकी ज़्यादा देखभाल करने की हमें ज़रूरत होती है, क्योंकि उनका जो इम्यून सिस्टम ना अभी तक डेवलप नहीं होता है, वो बहुत जल्दी किसी इन्फेक्शन को ना पकड़ सकते हैं, तो हमें उनका ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। तो चलिए आज इस टॉपिक पे बात करते हैं, अगर न्यू बॉर्न बेबी है तो उसकी विंटर केयर कैसे करें। तो स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। तो, तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है क्लोथिंग, कि हमें बच्चों को कपड़े कैसे पहनाना चाहिए। आपको ये नहीं सोचना कि एक मोटा स्वेटर हम बच्चों को पहना दें, आपको बच्चों को जो कपड़े पहनाने हैं वो लेयर्स में पहनाने हैं। आप लेयर बाय लेयर बच्चों को, चाहे कॉटन के कपड़े पहनाएं, बट लेयर बाय लेयर कपड़े आपको बच्चों को पहनाने हैं। आपको ज़्यादा मोटे कपड़ों पे ध्यान नहीं देना कि सिर्फ एक मोटा स्वेटर डाल दिया तो ये इनफ है, नहीं। आपको बच्चों को लेयर्स का मतलब मैं ये कह रही हूँ, सबसे पहले आप बच्चों को बनियान पहनाएं, फिर उसके बाद आप इनर पहना दें, उसके बाद आप उनकी जो टी शर्ट नॉर्मल है वो जो पहनते हैं उनकी नॉर्मल टी शर्ट पहना दें, और उसके बाद आप कोई स्वेटर, इस तरीके से आप बच्चों को लेयर बाय लेयर कपड़े आप पहनाएं। तो उससे क्या होगा, अगर टेम्परेचर वेरिएंट होगा तो आप ना बच्चे की एक लेयर को कम कर सकते हैं। जैसे आपने ऊपर वाला स्वेटर उतार दिया तो उससे क्या होगा कि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग बच्चे का जो बॉडी टेम्परेचर है हम उसे एडजस्ट कर सकते हैं। अगर ठंड ज़्यादा है तो हम एक स्वेटर और पहना सकते हैं, और अगर ठंड कम है या टेम्परेचर थोड़ा आपको बच्चे को गर्मी फील हो रही है तो हम फटाफट से बच्चे की एक लेयर को कम कर सकते हैं। उससे बच्चे को ना जल्दी से ना ज़्यादा गर्मी नहीं लगेगी, ज़्यादा ठंड नहीं लगेगी, इस वजह से वो सर्दी खांसी से बच सकेगा। सेकंड जो हमारा पॉइंट है वो है मसाज। आप बच्चों को सर्दियों में रोज़ मसाज करें। मसाज करने से क्या है कि उनका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इंक्रीज़ होगा, और जब ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा तो बच्चे एक्टिव रहेंगे, और एक्टिव बच्चों को ना ठंड कम लगती है, तो इस वजह से हम उन्हें सर्दी खांसी से बचा सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सर्दियों में, गर्मियों में तो आप किसी भी ऑयल से बच्चे की मसाज करें, लेकिन सर्दियों में आप बच्चों को बादाम के ऑयल से या फिर ऑलिव ऑयल से मसाज करें। वो ना गर्म होते हैं तो बच्चे की बॉडी को ना थोड़ा सा हीट प्रोवाइड करते हैं और बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम होने के चांसेस कम हो जाते हैं। नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, आप मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल लें, उसमें अजवाइन डाल दें और उसको अच्छे से गर्म कर लें, और उसके बाद उसमें लहसुन की कलियां डाल दें। जैसे कि आपने सुना ही होगा, ये बहुत से लोग करते हैं। तो उस ऑयल को आप बना के रख लें, छान के रख लें एक बॉटल में शीशे की, और उसके बाद बच्चे को उससे भी मसाज आप कर सकते हैं। ये भी बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम होने से बचाता है। तो ये दो पॉइंट ऐसे हैं जो आपको बच्चों के लिए विंटर में करने हैं और उन्हें बचाना है सर्दी से। बच्चों को जो बेसिकली ठंड जो लगती है वो लगती है सर से, कानों से, चेस्ट से और पैरों के तलवों से। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। जब भी आप सर्दी में बच्चों को बाहर लेके जाएंगे तो आपको बच्चों को ना सबसे पहले उनका सर ढकना है, कान ढकने हैं, उनके चेस्ट को कवर करना है और उनके पैरों में हमेशा सॉक्स डाल के उन्हें बाहर लेके जाना है, तो जो हमारे बच्चे हैं वो सर्दी खांसी से बच सके। तो आपको हमेशा बच्चों को कवर करके बाहर लेके जाना है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है कि आपको बच्चे को हमेशा ना क्लोज रूम में ना मसाज देनी चाहिए। कई लोग कहते हैं कि धूप में मसाज दे दो, लेकिन धूप में ना हवा भी बहुत ज़्यादा चलती है। जैसे कि अब मैं अपने अपने घर की बात करूं तो धूप में भी ना हवा आती है, तो ऐसे कई जगह होती हैं जहाँ धूप में हवा आती है। हो सकता है आपका घर चारों तरफ से क्लोज हो तो धूप में हवा ना आती हो, लेकिन अगर आपके घर में कहीं से भी हवा आती है तो आप एक क्लोज रूम में, एक बंद कमरे में बच्चे को मसाज दे, बाहर धूप में कहीं पे भी मसाज ना दे, ठीक। या फिर जो शीशे के जरिए धूप आती है छन के, आप वहाँ पे बच्चे के लिए मैट बिछा के उस जगह पे धूप दिखा के बच्चे की मसाज कर सकते हैं, वो बच्चे के लिए सेफ है। तो आप बच्चे की मसाज ना क्लोज रूम में या फिर जो आपकी धूप आपके किसी शीशे के दरवाजे के थ्रू या शीशे की खिड़की के थ्रू आ रही हो, वहाँ पर उस एरिए में आप बच्चे की मसाज करें। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है बाथ। आप बच्चे को सर्दी में भी डेली नहला सकते हैं, लेकिन इन केस आप अगर बच्चे को सर्दी में डेली नहीं नहलाना चाहते हैं तो बच्चे को डेली ना एक कॉटन के कपड़े से या फिर किसी सॉफ्ट कपड़े से ना डेली स्पंज कर दे। स्पंज करने से क्या होगा, जब हम बच्चों को मसाज करते हैं और मसाज के बाद जो ऑयल उनके शरीर पे रह जाता है तो वो चिपचिपा और अच्छा फील नहीं करते हैं, तो वो उतर जाएगा। जब वो उतर जाएगा तो बच्चे अच्छा फील करेंगे और वो उन्हें सोने में भी हेल्प करेगी, जिससे वो एक अच्छी नींद ले सकेंगे। बच्चों को हमेशा ना आपको ना गर्म पानी से नहीं नहलाना है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं होना चाहिए, गुनगुने पानी से आपको बच्चों को नहलाना है। ज़्यादा टाइम के लिए आपको नहीं नहलाना है, आपको सारी तैयारियां पहले से कर लेनी है, उनके कपड़े और उनके जो भी चीज़ें उन्हें पहनानी है सब चीज़ें तैयार करके रख लें और तुरंत उन्हें फटाफट से नहला के एकदम अपने रूम में ले आएँ और उसके बाद उन्हें कपड़े पहना दें। कपड़े पहनाने के बाद उन्हें एकदम आप ना तो धूप में लेके जाएं ना कहीं बाहर लेके जाएं, उन्हें घर के अंदर ही 10-15 मिनट तक अडेप्ट करने दे एटमॉस्फेयर को, उसके बाद ही आप उन्हें कहीं बाहर लेके जाएं या धूप में लेके जाएं, उससे पहले नहीं लेके जाएं, नहीं तो उन्हें ना जल्दी से सर्दी खांसी हो सकती है, क्योंकि क्या होगा ना टेम्परेचर एकदम वेरिएंट हो जाएगा, जिससे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम हो सकता है। तो आप बच्चों को इस तरीके से ठंड लगने से भी बचा सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है जायफल। आप बच्चों को घिस के ना सर्दी में डेली खिलाएं। आप एक ना आ, कोई पत्थर ले लीजिए, जैसे सिलबट्टा जो होता है उस पर आप बच्चों को जायफल घिस के और उन्हें ना थोड़ा सा ना चटा दें। उससे क्या होगा, ठंड बच्चों को कम लगती है। ऐसा मैं भी करती हूँ क्योंकि जो जायफल की तासीर है वो थोड़ा गर्म होती है और बच्चों को हेल्प करती है सर्दी खांसी जुकाम होने से बचाने में, क्योंकि सर्दियों में ये बहुत ही अच्छा रहता है जायफल। हमारे जो दादी नानी के नुस्खे हैं उसमें भी ये चीज़ आपने सुनी होगी कि जायफल बच्चों के लिए बहुत अच्छा है सर्दियों में, तो इस जायफल का यूज़ भी आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है फूड। फूड आप बच्चों को हमेशा थोड़ा गुनगुना दें सर्दियों में और ज़्यादातर उन्हें सूप ऐसी गरम-गरम चीज़ें देने की कोशिश करें। इससे बाई चांस अगर उन्हें सर्दी खांसी हो भी रही है तो वो जो उनका गरम-गरम जो वो खा रहे हैं, लिक्विड डाइट वो ले रहे हैं, उससे ना जल्दी से उनके गले को आराम मिले और उन्हें सर्दी जुकाम में ना फ़ायदा हो। तो आप ना हमेशा बच्चों को गुनगुना फूड ही दे। आप बनाना ये सब चीज़ें बच्चों को 12 बजे तक दे दे, दोपहर तक दे दे, मतलब मेरे कहने का ये है। तो दोपहर तक अगर आप बनाना या कोई ठंडा फल उन्हें देते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप शाम को 4 बजे के बाद आप बच्चों को बनाना या कोई भी ठंडा फल ना दे। कोशिश करें हमेशा उन्हें दोपहर तक दे, वरना उसके बाद ना दे। आप उन्हें सूप और कोई और गर्म चीज़ खिला सकते हैं, जो भी दलिया खिचड़ी आप उनका बना रहे हैं वो सब आप उन्हें गुनगुना करके खिलाएं। नेक्स्ट और जो लास्ट पॉइंट है बच्चों को रात को सुलाने की। सुलाने के लिए आप बच्चों को सर्दियों में कोशिश करें डायपर का यूज़ करें, क्योंकि अगर डायपर का यूज़ नहीं करेंगे तो बच्चों को ना ठंड लगने के चांस ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि अगर बच्चा अपना बेड गीला कर देगा और वो ठंड में रह गया थोड़ी देर भी, 5 या 10 मिनट भी रह गया तो तो बहुत जल्दी बच्चा बीमार पड़ सकता है ठंड लगने की वजह से। तो कोशिश करें बच्चों को ना डायपर सर्दियों में ज़रूर पहनाएं और ना नीचे जहाँ बच्चा सो रहा हो उस एरिए पे भी आप एक ब्लैंकेट बिछा दें ताकि बच्चे को नीचे से उसकी बॉडी को भी गर्मी मिल रही हो और माँ के साथ ही बच्चा सोए। कोशिश ये हो कि आप उसके साथ ज़रूर सोएं, क्योंकि अगर माँ बच्चे के साथ सोएगी तो आपकी गर्मी भी बच्चा महसूस करेगा और वो सेफ रहेगा। और स्पेशली अगर आपका बच्चे की पहली ठंड है तो आप कोशिश करें ये सारी जो भी बातें मैंने आपको बताई हैं उन्हें फॉलो करने की, तो आप देखेंगे कि आपका बच्चा बहुत कम बीमार होगा, उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरह की कुछ और बेबी केयर वीडियो के साथ मिलते रहेंगे। मैं हूं भावना और little Rudr and mom world को देखते रहिएगा। सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। Bye guys.